नमस्कार, आप देख रहे हैं Gnine news में श्यामनु चतुर्वेदी। मथुरा में हमेशा एक चर्चा होती है माँ यमुना को लेकर, माँ यमुना के शुद्धिकरण को लेकर, लेकिन अभी तक बरसों बीत गए, आश्वासन मिलते रहे, लेकिन माँ यमुना अभी तक शुद्ध नहीं हो पाई है। गंगा दशहरा पर्व आने वाला है, उसमें भी फिर से वही सफाई अभियान चलाया जाएगा, लेकिन माँ यमुना की स्थिति, जो निर्मल जल जो ब्रजवासी मांग कर रहे हैं, वह कब मिल पाएगा, यह तो कहना बड़ा ही मुश्किल है। आज हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस AiccMember यतेंद्र मुक़दम।
देखिए, बड़ा दुख का विषय है कि लाखों करोड़ों लोगों की आस्था का केंद्र माँ यमुना और उसके लिए बेशर्मी भरा भरा मैं कहूँगा आचरण जो सत्ताधारी पार्टी के यहाँ के नेता और अधिकारी अपनाने का काम कर रहे हैं, ये बहुत ही मैं कहूँगा लानत है ऐसे अधिकारियों पर और ऐसे नेताओं पर जो माँ यमुना में आस्था रखने वाले करोड़ों लोगों की भावनाओं को आहत करने का काम निरंतर कर रहे हैं। 500-700 करोड़ रुपए का बजट माँ यमुना में शुद्धिकरण में लगने के बावजूद जो सरकारी इन्होंने बताया कि 500-700 करोड़ रुपए हम लगा चुके हैं पिछली गवर्नमेंट से लेके अब तक, उसके बाद में भी एक परसेंट का भी इम्प्रूवमेंट कैसा भी माँ यमुना में दिखाई नहीं दे रहा। और लाखों करोड़ों यमुना भक्त मथुरा से लेकर प्रदेश और पूरे देश में और पूरे विश्व में फैले हुए हैं, वो सभी लोग आज गालियाँ दे रहे हैं और कोस रहे हैं इन लोगों की मानसिकता को। और मुझे नहीं लगता कि पाँच साल पहले जैसे इन्होंने वायदा किया, अमित शाह मथुरा आए चुनावी रैलियों में 2017 में, और उसके बाद में तमाम नेता भाजपा के आए और उन्होंने कहा कि यमुना शुद्धिकरण करके हम दिखाएंगे, बट मुझे नहीं लगता कि एक परसेंट भी इम्प्रूवमेंट हुआ और जस की तस स्थिति और ज़्यादा बदतर पहले से ज़्यादा मैं कहूँगा होने का काम हुआ है। और
मथुरा में एक विवाद आप भी सुन रहे होंगे, ईदगाह और जन्म स्थान को लेकर, क्या वह पहले ज़रूरी है, माँ यमुना का शुद्धिकरण जरूरी है, जो वादे चल रहे हैं पुराने?
देखिए, ईदगाह अपनी जगह बनी हुई है, मंदिर अपनी जगह बना हुआ है। अगर ज़रूरी कुछ है, वहाँ लोग इबादत कर रहे हैं ईदगाह पर और मंदिर में लोग लोग जो है पूजा कर रहे हैं। अगर कुछ ज़रूरी इस समय कुछ है, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि मुस्लिम समाज भी माँ यमुना के शुद्धिकरण के लिए तमाम मैंने जो आंदोलन किए, प्रदर्शन किए, अब तक मैंने तमाम आंदोलन प्रदर्शनों के माध्यम से प्रशासन को और सत्ताधारी दल को अवगत कराया है, उसमें मुस्लिम समाज भी मेरे साथ रहा है। तो सबसे ज़रूरी अगर मथुरा में कुछ है तो माँ यमुना का शुद्धिकरण है।
ऊर्जा मंत्री रहे, अब वर्तमान में विधायक हैं, उनके द्वारा भी एक टाइम दिया गया था, वह भी निकल चुका है, चुनाव भी हो चुके, चुनाव के बाद का समय भी निकल चुका और अब कई महीने निकल भी चुके जो वो जीत के आए हैं। तो क्या लगता है आपको, सरकार की इच्छा नहीं है या कुछ और बात है, क्यों नहीं साफ हो पा रही माँ यमुना?
देखिए, ऊर्जा मंत्री बिल्कुल नाकारा थे, और मथुरा की जनता पता नहीं किस वजह से उन्हें दोबारा उन्हें विधायक बना दिया। और अब तो मैं समझता हूँ उनका जो उनके लोग थे वही कह रहे हैं कि अब इनका कोई फ़ायदा वजूद नहीं है। तो पिछली बार भी जनता को धोखा मिला और इस बार भी जनता को धोखा ही मिलेगा, पक्का बिल्कुल। और मैं नहीं समझता कि किसी भी भाजपा के सांसद हों, यहाँ पर सांसद महोदया हों या भाजपा के तमाम विधायक हों, किसी की भी मंशा मुझे ऐसी दिखाई नहीं देती कि यमुना जी के शुद्धिकरण के लिए किसी की भी मंशा हो। तो यमुना के लिए तो मैं आपके चैनल के माध्यम से मथुरा की आम धार्मिक जनता से अनुरोध करना चाहूँगा कि कोई भी माँ यमुना का संकल्प लेकर अगर निकलना चाहे तो उसका साथ दीजिए आम आम लोगों का। और आम जनता जब तक घर से बाहर नहीं निकल के आएगी तब तक ये माँ यमुना का शुद्धिकरण हम बिल्कुल देख नहीं पाएंगे।
आखिरी सवाल लूँगा, कांग्रेस पार्टी यमुना जी के लिए क्या करेगी मथुरा में? क्या आंदोलन करेगी या और कोई?
देखिए, कांग्रेस पार्टी जो आपने देखा होगा कि पिछले मैं कहूँगा सात आठ सालों में मैंने तमाम आंदोलन प्रदर्शन, तमाम यमुना जी से जल भर के भी मैं अभी कुछ महीने पहले वहाँ प्रदूषित जल भर के भी डीएम साहब तक गया, लेकिन जैसा आपको मैंने बताया कि इन अधिकारियों के कानों पर जू नहीं रेंग रही है। अधिकारी बिल्कुल बेशर्म हो चुके हैं और जनता की इन्हें कोई सुध नहीं है, धार्मिक भावनाओं की इन्हें कोई सुध नहीं है। तो निश्चित रूप से हम लोगों ने अभी प्रोग्राम बनाया है और माँ यमुना शुद्धिकरण के लिए कांग्रेस पार्टी एक बहुत बड़े आंदोलन की तैयारी प्रदेश स्तर पर करने जा रही है। तो वह उसकी शुरुआत मथुरा से ही हम लोग करेंगे और प्रदेश में फिर विधानसभा तक उसको बात को लेके जाने का काम कांग्रेस पार्टी करेगी। और दूसरा मैं आपसे कहूँगा कि माँ यमुना का जैसे अभी दशहरा आ रहा है, दशहरा का महापर्व आ रहा है, देश और विदेश से तमाम लोग यहाँ आएंगे, तो उनकी भावनाएं आहत ना करे अधिकारीगण। मैं अधिकारियों से ये विनती करूँगा कि कम से कम माँ यमुना की, यमुना में आस्था रखने वाले करोड़ों लोगों की भावनाओं की कदर करें और माँ यमुना को कम से कम अभी गंगा दशहरा के दिन तो शुद्ध करने का काम करें।
यतेंद्र मुक़दम कांग्रेस के नेता हैं, वे यही कह रहे हैं कि माँ यमुना को शुद्ध करने की सरकार की इच्छा शक्ति नहीं है। कांग्रेस भी अपनी तरफ से माँ यमुना के लिए आंदोलन करेगी। अब देखना होगा कब माँ यमुना शुद्ध हो पाती है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अपने साथी प्रतीक के साथ मैं श्याम मोनू चतुर्वेदी, Gnine news के लिए।